नमस्कार साथियों, आज हम करेंगे कक्षा छठी की वर्कशीट। वर्कशीट संख्या ये छत्तीस जो आपके पास आ गई थी सोलह तारीख को। विषय हमारा गणित रहेगा और इसमें करेंगे हम सन्निकटन। सन्निकटन होता है निकटतम मान। आओ दोहराएँ, निकटतम मान द्वारा सन्निकटन। किसी भी संख्या के निकट के किसी मान के रूप में अभिव्यक्त करने के सन्निकट कहते हैं, यानी उसके निकटतम हमें लिखना है वो तो सन्निकट कहलाएगा। तो यहाँ पे देखिए पहला है निकटतम मान है, यहाँ पे यहाँ पे निकटतम प्रारूप क्या होगा, उदाहरण। ठीक है, जैसे पहला इसने बताया कि इकाई स्थान निकटतम दसवें तक आकलन, इकाई स्थान पे डिपेंड करेगा, लेकिन हमें दसवें अगर दहाई तक निकटतम मान निकालना है, सन्निकट मान निकालना है तो क्या आएगा, क्या करना है इसमें, यदि इकाई स्थानों की संख्या पाँच से कम हो तो जीरो, पाँच से कम है तो जीरो लगाना है, अन्यथा दस कर दिया जाता है। ठीक है, जैसे बहत्तर में दहाई का सन्निकट मान निकालेंगे तो बहत्तर में इकाई का अंक देख लो कितना है, तो बहत्तर में इकाई का अंक आपके पास दो है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे दो है इकाई का अंक। ठीक है, दो देखो, दो पाँच से छोटा है, छोटा है तो दो की जगह हम क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे, तो क्या आ जाएगा, बहत्तर की जगह दो की जगह जीरो लिख दिया, सत्तर आ जाएगा। ऐसे ही एक सौ सत्ताईस के दहाई तक का निकटतम मान कितना है वो निकालेंगे। एक सौ सत्ताईस में क्या करो, इकाई का अंक देखो सात है, सात पाँच से ज़्यादा है, इसने कहा था पाँच से कम हो तभी जीरो करना, अन्यथा दस करना है। तो यहाँ पे सात की जगह पाँच से ज़्यादा है तो दस कर देंगे, दस कर दो, दस का मतलब है जीरो, एक कहाँ से अगले में जुड़ जाएगी, दो एक कितना हो जाएगा तीन। ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा एक सौ तीस। ऐसे ही हमें इसका निकालना है। ठीक है, तो ये संख्या कर रहा हूँ मैं लेफ्ट साइड में, देखिए एक सौ बावन पचहत्तर, इकाई का अंक पाँच है, उसने पाँच से कम के लिए बोला था। ठीक है, जीरो आएगा, पाँच है ये तो, तो पाँच या उससे ज़्यादा के लिए हम दस बनाते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दस बन गया पाँच की जगह और एक अगले में जुड़ जाएगा तो कितना आ जाएगा यहाँ दो, तो एक सौ बावन अस्सी आपका उत्तर हो जाएगा, यही आपका उत्तर है यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं इसमें। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें आगे चलते हैं तो हम आगे दो और आगे हैं आपके पास कि दहाई स्थान निकटतम मान सैकड़े तक का आकलन बताता है, तो सैकड़े तक का आकलन निकालेंगे हम। यदि दहाई के स्थान पर संख्या उनचास से कम है, उनचास से कम होनी चाहिए, उनचास नहीं बोला इसने, उनचास से कम होनी चाहिए तो, तो इसके स्थान पे ले लेंगे जीरो, अन्यथा हम लेंगे सौ। जैसे 510 का सैकड़े तक का निकटतम मान, देखिए 510 को आप लिख लो, ये 510 है, इसमें ये दोनों अंक देखो उनचास से छोटे हैं तो इनकी जगह जीरो जीरो कर दो, तो क्या आ जाएगा, पूरे दस की जगह जीरो जीरो आ जाएगा, तो 500 आपका उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे करना है, ये कर रखा है इन्होंने। ऐसे ही अड़सठ <clears throat> तिरसठ का सैकड़े तक का निकट मान निकालना है, ये हमने लिख लिया अड़सठ तिरसठ। इसमें पिछले दो अंक देखो, उनचास से कम है, नहीं है, नहीं है तो इसकी जगह सौ लिख देंगे। लिख दिया, एक इसमें जुड़ जाएगा, इस अगले अंक में जुड़ जाएगा, तो कितना हो जाएगा, उनहत्तर सौ आपका आंसर हो जाएगा। यही आपका आंसर है, आप देख सकते हो। ठीक है, यही आपका आंसर है। आगे देखिए तिरपन छः सौ पचास का सैकड़े तक सन्निकट मान। भाई बात कर रहे हैं हम, सॉरी, हम बात कर रहे हैं इसमें तिरपन, भाई क्या हो गया, तिरपन छः सौ पचास की। इसे पीछे के दो अंक देखो, दहाई वाले पचास हैं, उनचास से ज़्यादा है तो इसकी जगह सौ हो जाएगा, जीरो इसमें एक जुड़ जाएगा। सौ नहीं का मतलब यही तो होता है, इसकी जगह सौ होगा तो ऐसे सौ थोड़ी थोड़ी ना लिखेंगे, कभी कोई बच्चा ऐसे सौ कर दे भाई इसकी जगह सौ लिखना नहीं, ये अंक इसमें जुड़ जाएगा फिर। ठीक है, तो कितना हो जाएगा ये तिरपन सात सौ आंसर आ जाएगा, यह हुआ है। ठीक है, <clears throat> ये आ जाएगा आंसर। आप आगे बढ़ते हैं इसमें, आगे हमें निकालना है सैकड़े तक। यहाँ पे देखिए सैकड़ा स्थान निकटतम मान हज़ारवें तक आकलन हो जाएगा। यदि सैकड़ों स्थान पर संख्या चार सौ निन्यानवे से कम है तो इसे जीरो लेंगे, अन्यथा इसको हज़ार कर दिया जाएगा। ठीक है, जैसे हमें इसका निकालना है एक हज़ार दो सौ सैंतीस का निकालना है। ठीक है, अब हमें देखना है चार सौ निन्यानवे से कम है क्या, ये तीनों अंक देखने हैं, चार सौ निन्यानवे से कम है। ठीक है, जब सैकड़े की बात कर रहे हैं तो सैकड़े तक के स्थान आपको देखने हैं। तो ये आपके पास चार सौ निन्यानवे से कम है तो इनकी जगह जीरो हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा आपका वन जीरो जीरो। और चलिए भाई स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपके पास आ गया है छब्बीस सात सौ इक्कीस। तो छब्बीस सात सौ इक्कीस में सैकड़े तक का निकाल, हज़ारवें तक का निकालना है तो तीन अंक लो। अब देखो ये तीन अंक क्या है, सात सौ इक्कीस है, चार सौ निन्यानवे से कम नहीं है, ज़्यादा ही है, तो हम क्या बना देंगे इनकी जगह हज़ार बना देंगे। तो हज़ार बना दो, जो एक था वो इसमें जुड़ जाएगा, कितना हो जाएगा सत्ताईस हज़ार। ठीक है दोस्तों, ये आ जाएगा। अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इसको मैं रफ कर देता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास ये, मैं इसको लिख लेता हूँ थोड़ी रफ जगह में, एक मिनट रुको। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन को, ये था तिरसठ चौबीस पाँच सौ तेरह। हज़ारवें तक देखो, इकाई तक निकालना तो ये अंक देखो, ढाई तक ये दोनों देखो, हज़ार तक की बात कर रहे हैं तो ये तीनों अंक देखो। और अब रूल लगाओ कि चार सौ निन्यानवे से ज़्यादा है कि कम है, ज़्यादा है तो ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, इनकी जगह हज़ार बना देंगे, बना दिया हज़ार, वो एक इसमें जुड़ जाएगा। ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा आपके पास। मुझे लगता है आप समझ गए होंगे अच्छे से, ये बहुत बार पेपर में आता है, आप इसको कर लेना अच्छे से। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं हम।
यहाँ पर देखिए, संख्या ती सैंतीस चौवन का निकटतम मान चार हज़ार है। देखो निकटतम मान का आप ऐसे ही समझ सकते हो, जैसे यहाँ पे तीन हज़ार है, यहाँ पे चार हज़ार है, तो सैंतीस चौवन कहीं यहीं यहीं पे आएगा। अब निकटतम मान का मतलब होता है ये इसके नज़दीक है कि इसके नज़दीक, आप ही बताओ। तो इसके नज़दीक है तो ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऐसे भी आप कर सकते हो। अब नेक्स्ट देखिए, दी हुई संख्याएँ उनका निकटतम मान हमें निकालना है। ये संख्या दी हुई है, इधर निकटतम के लिए अनुमानित और निकटतम मान निकालना है। ठीक है, जैसे हमें निकालना है छः सौ अठहत्तर बानवे का, इसने कहा है ढाई तक निकालना है। ठीक है, ढाई तक निकालना, दो अंक लेंगे। यहाँ पे मैं कर रहा हूँ रफ, छः सौ अठहत्तर बानवे, दो अंक देखो, पिछले दो अंक देखिए वही था फॉर्मूला कि अगर उनचास से कम है तो जीरो लेंगे, उनचास से ज़्यादा तो सौ बना देंगे इसकी जगह, तो बना दो ढाई तक तो सौ बना दो बानवे की जगह, अगले में एक जुड़ जाएगा, क्या आंसर आ जाएगा, ये आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है, अगले में भी ढाई तक निकालना है। ये संख्या थी आपकी चौबीस पाँच सौ अठहत्तर, तो ये दो अंक देखो उनचास से ज़्यादा है तो इनकी जगह जीरो जीरो बना देंगे और पाँच में एक जुड़ जाएगा, छः हो जाएगा चौबीस छः सौ, ये आंसर आ जाएगा। अगला है छिहत्तर पाँच सौ इक्कीस, इसमें सैकड़े तक बनाना है तो आप कितने अंक लोगे, कहीं गलती तो नहीं कर रहा मैं, एक मिनट रुको, सॉरी सॉरी गलती हो गई है थोड़ी सी। क्या गलती कर दी हमने, क्योंकि हम दहाई की बात कर रहे हैं तो सिर्फ दहाई तो इकाई का अंक देखेंगे। ठीक है, तो देखिए दोस्तों क्या गलती कर दी थी हमने कि हम इकाई के अंक की बात कर रहे हैं तो छः सौ अठहत्तर और बानवे, तो हम सिर्फ इसकी बात करेंगे। दहाई के निकटतम निकालना है तो इकाई के अंक देखो पाँच से छोटा है तो क्या आ जाएगा आपके पास, जीरो बना देंगे इसकी जगह, तो यह आंसर हो जाएगा आपका छः सौ अठहत्तर नब्बे आंसर हो जाएगा, जीरो बना दिया इसकी जगह। अगला भी ढाई तक निकालना है तो अगला अंक है चौबीस पाँच सौ अठहत्तर। क्या करेंगे भाई हम, क्या करेंगे, ये अंक वाला अंक देखो पाँच से ज़्यादा है तो इसकी जगह दस बना देंगे, दस बना दो, अगले में एक जुड़ जाएगा, सात में एक जुड़ गया आठ हो गया, तो कितना आंसर आ जाएगा चौबीस पाँच सौ अस्सी आंसर आ जाएगा। आगे देख लीजिए आप, आगे आ गया सैकड़े तक निकालना, आप ध्यान रखना दो अंक लेने पड़ेंगे हमें, सात सात सौ पैंसठ और इक्कीस है। क्या करेंगे, पीछे के दो अंक देखो इक्कीस है, उनचास से छोटे हैं तो जीरो जीरो कर देंगे इनकी जगह, सात सौ पैंसठ जीरो जीरो आंसर आ जाएगा। अभी सैकड़े तक निकालना है, लेकिन संख्या हमारे पास आठ सौ अठहत्तर और सैंतालीस, जो उनचास से कम है तो इसकी जगह भी क्या आ जाएगा जीरो जीरो। ठीक है, यही तो रूल था, उनचास से कम के लिए जीरो जीरो, अदरवाइज सौ कर दो। हज़ार के लिए क्या रूल है, छियासी पाँच सौ बहत्तर, तीन अंक देखो पीछे के, अगर ये चार सौ निन्यानवे से ज़्यादा है तो इनकी जगह हज़ार हो जाएगा।
जो एक है वो छः में जुड़ जाएगा अगले अंक में, ये आंसर आ जाएगा। अब मैं निकाल रहा हूँ पिचासी आठ सौ सैंतालीस का, पीछे का अंक है चार सौ निन्यानवे से ज़्यादा है तो इसकी जगह ज़ीरो ज़ीरो बना दूंगा, अगले में एक जोड़ दूंगा, ज़ीरो ज़ीरो का मतलब हज़ार बना दूंगा, ठीक है। तो छियासी हज़ार आंसर हो गया। तो ये आंसर है इनके, नोट कर लेना आप। मुझे लगता है अभी वर्कशीट में इतना ही था, नोट कर लेना, वीडियो रोक के मैं रफ कर रहा हूँ, ठीक है। मैं एक बार देख लेता हूँ, और तो क्वेश्चन नहीं है इसमें, नहीं और क्वेश्चन नहीं है। लो आप दोबारा से नोट कर लेना इनको, यहीं पढ़े ये, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और हमारे चैनल के साथ बने रहें। हम आपके लिए ऐसे ही वर्कशीट का सोल्यूशन लेके आते रहेंगे। Thanks for watching. और हमारी दूसरी वर्कशीट में, में जाकर आप बाकी वीडियोज़ भी देख सकते हो। Thank you.